हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और RAJEEV KITCHEN INFO में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे bread ki mithai. तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
ब्रेड मिठाई बनाने के लिए फ्रेंड्स हम पांच ब्रेड लेंगे और चीनी जो कि हमारा वेट में दो सौ ग्राम के आसपास है। इलायची ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहे तो इलायची नहीं भी ले सकते हैं। ये रेसिपी आप दस से पंद्रह मिनट में तैयार कर सकते हैं। इसमें ना ही ज़्यादा लागत लगता है और ना ही ज़्यादा परेशानी। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम सबसे पहले चाशनी तैयार करेंगे। चाशनी हमें इस कदर तैयार करनी है कि ना ही चाशनी मेरी ज़्यादा गाढ़ी हो ना ही ज़्यादा पतली। इलायची के छिलके को डालेंगे, फिर चाशनी को उबाल होने देंगे। ये लगभग तीन से चार मिनट हमारी चाशनी तैयार हो जाती है। चाशनी को फ्रेंड्स हमें ना ही ज़्यादा गाढ़ी करनी है ना ही ज़्यादा पतली। अब यहाँ पे हम इलायची का चूर्ण डालेंगे, फिर इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए हमारी चाशनी की थिकनेस कुछ इस प्रकार है। कढ़ाई लेंगे और उसे गैस पे चढ़ाएंगे, फिर इसमें तेल ऐड करेंगे। तेल लगभग हमारा सौ ग्राम के आसपास होगा। इसमें सौ ग्राम में हमारी पाँच से छः ब्रेड बन जाती है। अब हम बारी बारी से ब्रेड को डालेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे। थोड़ी थोड़ी करके सेकनी है हमें दोनों तरफ। ये देखिए हमारी एक तरफ पक चुकी है ब्रेड और इसे ब्राउन सुनहरा होने देंगे। सुनहरा होने से फ्रेंड्स इसमें क्रंची वाली फीलिंग आती है और अंदर से रसभरी वाली फीलिंग। बारी बारी से हम सभी ब्रेड को इसी तरह पकाएंगे, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन तक पकाएंगे।
इसी तरह से हम अपने सारी ब्रेड को पकाएंगे। और सारी ब्रेड हमारी पक चुकी है। अब बारी आती है इसमें चाशनी में डालने की। तो चाशनी में बारी बारी से डालेंगे। यहाँ पे हम पाँच से सात मिनट तक चाशनी में डालेंगे और इसे फिर हम सर्व के लिए निकालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे ज़्यादा देर तक हमें चाशनी में छोड़नी नहीं है, नहीं तो हमारी मिठाई पूरी गल जाएगी। अब हम इसे प्लेटिंग करेंगे। आप इस मिठाई को चाहे तो फ्रिज में चार से पाँच दिन रख के भी खा सकते हैं। तो आपने देखा फ्रेंड्स, सिर्फ दो चीज़ों से हमारी मिठाई कितनी अच्छी बन के तैयार हो गई है और बहुत ही टेस्टी है। आप भी अपने घर पे बनाएं और अपने परिवार को खिलाएं। इस मिठाई के अंदर कितनी अच्छी रस गई है, देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया टेक्सचर है, ये देखिए। हमने इस ब्रेड मिठाई को दो भागों में स्लाइस करके प्लेटिंग किया है। आप भी चाहे तो ऐसे कर सकते हैं। कैसी लगी रेसिपी फ्रेंड्स, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना।
फ्रेंड्स, कैसी लगी ये रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी चाहिए तो हमारे चैनल के सब्सक्राइब के बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।